बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिड़ियाघर की सैर। कल इस चैप्टर का कुछ रीडिंग हुआ था और कुछ बच गया है, आज उसको पढ़ाया जा रहा है। देखिए, अब्बा जान ज़रा इधर देखिए, वो बंदर की शक्ल का कौन सा जानवर है? हामिद की बहन ने पूछा। हामिद की बहन ने पूछा कि वो बंदर की शक्ल का कौन जानवर है? कह रहे वो चिंपैंजी है। चिंपैंजी एक तरह का बंदर होता है। ये हमारे मुल्क में नहीं पाया जाता। ये ठंडे मुल्क से लाया गया है। ठंडे मुल्क में से लाया गया। उसे गर्मी बहुत सताती है, इसलिए उनके पिंजरे को ठंडा रखा जाता है। चिंपैंजी फल और सब्जियां खाता है, गोश्त नहीं खाता। उसे दूध और रोटी भी दी जाती है। चिंपैंजी को दिन में कई बार खाना दिया जाता है, यानी कई बार वो खाता है। कह रहे हैं आगे चले तो देखा कि एक बंदर कटहरे में उछल कूद कर रहा है। क्या कर रहा है? उछल कूद कर रहा है। थोड़े दूर पर नकल उतारते हुए बंदर, छलांगे मारते हुए हिरन और चिंघाड़ते हुए हाथी भी दिखाई दिए। यानी जो अपनी अपनी करतूतें हैं वो दिखा रहा है। आगे बढ़े तो बारहसिंगा, चीतल, रीछ और ज़राब भी नज़र आए। तरह तरह की रंग बिरंगी चिड़िया और तोते देखकर हामिद और उसकी बहन बहुत खुश हुए। क्या हुए? बहुत खुश हुए। चिड़ियाघर से वापस होते हुए हामिद ने अपने अब्बा से पूछा, अगर ये जानवर बीमार हो जाएं तो क्या करते हैं? सही बात है। उनकी उसकी बहन ने पूछा कि अब्बा जान ठीक है, ये सब तो जानवर तो हैं, लेकिन अगर ये बताइए कि अगर ये लोग बीमार पड़ जाते हैं तो ये लोग को कैसे इलाज किया जाता है, किस तरह इलाज किया जाता है? तो कह रहे हैं आगे, उन्होंने कहा इनके पिंजरों और कटहरों को रोज़ाना साफ़ किया जाता है। क्या कहते हैं? इनके कटहरों को रोज़ाना साफ़ किया जाता है, साफ़ सुथरा रखा जाता है और सर्दी गर्मी से बचाने का इंतज़ाम भी किया जाता है। मान लीजिए जो जिसको गर्मी सताती है उसके लिए ठंडा जगह इस्तेमाल किया जाता है, ठंडा जगह का इंतज़ाम किया जाता है। ये सब खाने में मुनासिब ग़िज़ाएँ दी जाती हैं। हाँ, ऐसी ग़िज़ा दी जाती है जो उसके मुवाफ़िक़ हो, जो उसके लायक हो। और कभी कभी ऐसी दवाएं भी दी जाती हैं कि ये बीमार ना पड़ें। हाँ, कभी कभी ऐसी भी दवा दी जा रही जाती है जिससे वो बीमार नहीं पड़ता है। फिर भी अगर कोई जानवर बीमार हो जाए तो उसे जानवरों के अस्पताल ले जाते हैं। हाँ, जानवरों का भी एक अस्पताल होता है, अगर कोई जानवर बीमार हो जाता है वहाँ तो वहाँ ले जाते हैं और उसका इलाज किया जाता है।
कह रहे हामिद और उसकी बहन छुट्टी का पूरा लुत्फ उठाकर खुशी खुशी घर लौट आए। जी, अब थोड़ा सा वर्ड मीनिंग है, उसको देख लीजिए। मश्क, मानी याद कीजिए, मानी याद कीजिए। करे कटहरा, लोहे या लकड़ी का जंगला, लोहे या लकड़ी का जंगला। गैर मुल्की, बाहरी मुल्क का। गोश्त खोर, गोश्त खाने वाला। चिंघाड़, हाथी की आवाज़। इंतज़ाम, बंदोबस्त। लुत्फ़ उठाना, मज़ा लेना। ये याद कर लेना।